आज हम बनाएँगे दाल और चावल से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। और ये नाश्ता बनाना बहुत आसान है, बहुत ही झटपट बन जाते हैं। तो सुबह हो या शाम का नाश्ता, अगर जल्दबाजी में आपको कुछ अच्छा और हेल्दी खाना है तो इस नाश्ते को recipe को आप एक बार ज़रूर देखिएगा और ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दाल और चावल का नाश्ता बनाने के लिए हम यहाँ पे अरवा का चावल लिए हैं। आपके पास जो चावल हो वो चावल आप ले सकते हैं। तो एक कटोरी चावल है और उसी कटोरी से आधा कटोरी दाल है। तो इसे हम छः से सात घंटा पहले भिगो के रख दिए हैं। दाल चावल फूल चुके हैं, भींग चुके हैं अच्छे से। तब हम इसमें फ्लेवर के लिए डाल देते हैं दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और छः से सात लहसुन का कली डाल दिए हैं। और इसे हम ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर दिए हैं और साथ में ही डाल दिए हम तीन से चार चम्मच के करीब पानी और इसे हम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट बन के तैयार हो चुके हैं और थोड़ा सा दाल चावल बचे हुए हैं तो उसका भी हम सेम तरीके से पेस्ट बना लेते हैं। तो पेस्ट को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसे हम ट्रांसफ़र कर दिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। बहुत ही झटपट बनने वाला नाश्ता है ये। तो आप एक बार ज़रूर इसे बनाइएगा और जिन्हें भी खिलाइएगा सब तारीफ़ करते रह जाएँगे। इतना स्वादिष्ट दाल चावल से नाश्ता बन के तैयार होते हैं। तो स्वाद अनुसार हम नमक डाल दिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं चटपटा फ्लेवर के लिए थोड़ा सा गरम मसाला और इन्हें मिला देंगे हम एक बार अच्छे से। और जिसे भी खिलाइएगा इस नाश्ते को कोई समझ नहीं पाएँगे जो इसे आप दाल और चावल से बनाए हैं। तो ये मिल चुके हैं। आप चाहे तो इस नाश्ते को ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन हम और थोड़ा हेल्दी तरीके से बना रहे हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा वेजिटेबल्स ऐड कर रहे हैं। वेजिटेबल्स में लिए हम गाजर, कैप्सिकम, प्याज, धनिया पत्ता और टमाटर, इन सभी को महीन कट कर लिए हैं। तो जो दाल चावल का पेस्ट है इसमें हम इसे डाल देते हैं। और आपके पास अगर ये सब अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें प्याज, टमाटर, धनिया पत्ता के साथ भी बना सकते हैं। गाजर और कैप्सिकम को स्किप कर दीजिएगा। सिंपल तरीके से भी बनाइएगा, काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है ये नाश्ता खाने में। तो इन सभी को हम डाल दिए हैं और इन्हें हम एक बार अच्छे से मिला देंगे। और ये दाल चावल फूले हुए हैं, भींगे हुए हैं, तो इसे आपको भी फूलने के लिए नहीं रखना है, बस पीस लीजिए और झटपट बना करके तैयार कर लीजिए। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हो जाते हैं। तो ये सब मिल चुके हैं अच्छे तरह से। तब हम इसमें डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच के करीब इनो। तो ये एक पैकेट इनो देखने में लग रहा है, लेकिन हम इसमें से आधा इनो इस्तेमाल कर चुके हैं पहले और आधा ही इसमें से बचा हुआ है, तो इसमें डाल दिए हैं। और इसमें हम एक चम्मच के करीब पानी डाल देते हैं ताकि इनो जो है अच्छे से एक्टिव हो जाए। तो इन्हें एक ही राउंड में आपको इस तरह से फेंट लेना है एक से दो मिनट तक अच्छे से। तो दाल और चावल जो है वो उसका जो नाश्ता बनाएँगे वो पूरा फुला फुला बनेंगे। तो ये मिल चुके हैं अच्छे तरह से, देख सकते हैं। तो यहाँ का प्रोसेस आपको झटपट करना है। तो चलिए अब हम नाश्ता फटाफट बना लेते हैं। तो हम गैस पे पैन गर्म होने के लिए रख दिए हैं, गर्म हो चुके हैं। तो उसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच बिना फ्लेवर वाली तेल। तो आप सरसों तेल का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा यहाँ पे, सादा तेल का इस्तेमाल कीजिएगा। तो हम यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाले हैं और इन्हें हम फैला दिए हैं। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा तिल, सफ़ेद वाली जो तिल आती है वो, और थोड़ा सा हम राई डाल देते हैं। ये सब डालने से नाश्ता का लुक अच्छा आता है, इसलिए हम डाल रहे हैं। इसके बिना भी आप बना सकते हैं। तब हम इसमें जो घोल है उसमें से दो तीन चम्मच के करीब डाल देते हैं इसमें और फैला देंगे हम अच्छे से इसे। तो ये नाश्ता जो है वो थोड़ा सा हम मोटा ही बना रहे हैं, थिक बना रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं चीला के जैसे बनाना तो एक ही चम्मच डालिएगा, और अगर थिक थोड़ा सा बनाना चाहते हैं तो दो तीन चम्मच आप डाल दीजिएगा। तो हम दो चम्मच से ज़्यादा डाले हैं, तीन चम्मच के करीब डाले हैं और इन्हें फैला देते हैं अच्छे से और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाते हैं। तो दो बार का मेहनत आपको एक ही बार हो जाएगा अगर थोड़ा सा आप इसे ठीक रखेंगे तो। तो इसे हम डाल दिए हैं, कवर करके हम इसे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। तो देख रहे हैं बबल्स निकलने लगे हैं, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं नाश्ता, बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इनो की वजह से फूल जाते हैं नाश्ता, अंदर तक अच्छे से पक जाते हैं। तो इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ऊपर से देख सकते हैं आप अच्छे से ये सूख चुके हैं। तब इसका हम साइड चेंज कर देते हैं और साइड चेंज करने के बाद में भी हम इसे पाँच मिनट के लिए और हम कवर करके पकने देंगे। तो इस नाश्ते को आपको बनाने में दस से पंद्रह मिनट लगेंगे। तो एक ठो नाश्ता को बनने में, सेकने में आपको दस मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि नाश्ता थोड़ा सा ठीक है तो इसीलिए। और इस नाश्ते को हम सुबह के टाइम में बना रहे हैं तो आप काम करते करते भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो दोनों तरफ से साइड चेंज करते हुए हम इसे अच्छे से सेक लिए हैं नाश्ता को। तो नाश्ता सेक चुके हैं और एक ठो होगा जितना बेटर बचा हुआ है तो उसका भी हम सेम तरीका से ही बना रहे हैं। तो इसमें हम राई और तिल दोनों का इस्तेमाल किए थे ये वाली नाश्ता में, और दूसरा जो हम बनाएंगे उसमें हम बिना राई का बना रहे हैं, सिर्फ तिल हम डाले हैं क्योंकि बच्चे को राई खाना पसंद नहीं है। तो देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनके तैयार हो चुके हैं। तो दूसरा भी हम एक ठो बना के आपको दिखा देते हैं। तो इसमें हम सिर्फ सफ़ेद वाली तिल ही डाले हैं, राई नहीं डाले हैं। तो बिना राई का भी बनाइएगा, बहुत सारे बच्चे राई खाना पसंद नहीं करते हैं। तो इसमें हम दो चम्मच से ज़्यादा थोड़ा सा जो बेटर था पूरा ही डाल दिए हैं और इतना बेटर में आपका दो नाश्ता बन जाएगा। और दो नाश्ता में दो से तीन आदमी अच्छे से नाश्ता कर पाएंगे, इतना हेल्दी और टेस्टी नाश्ता होता है। और ठीक है तो दो पीस, दो या तीन पीस से ज़्यादा एक आदमी नहीं खा पाते हैं, तो इसे आप ज़रूर बनाइएगा। तो इन्हें भी हम कवर करके पाँच मिनट के लिए एक साइड पकने दिए हैं और साइड चेंज करके भी पाँच मिनट तक पका लिए हैं। तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हो चुके हैं। और ये recipe आपको कैसी लगी ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ में और हेल्दी recipe के साथ में। तो देख सकते हैं एक ठो नाश्ता हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं, बहुत ही जालीदार सॉफ्ट स्पॉन्जी नाश्ता बनके तैयार हो चुके हैं। तो देख सकते हैं अंदर से बहुत ही अच्छे तरह से पके हुए हैं। आपको ऐसा ना लगे जो अंदर से नाश्ता कच्चा है या क्या है, इसीलिए हम एक ठो तोड़ के भी दिखाए हैं। तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जिन्हें भी खिलाइएगा बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ करेंगे।